नमस्कार दोस्तो वैलकम टूत्तासरगी टीवी अन कंस्ट्रक्शन एन दिस इस दा बॉंग गाय फ्रम त्रिपुरा दोस्तो यह मेरा पहला QNA वीडियो है बीजी शेडियो के कारण बीजी लाइफ के कारण आपके बहुत सारे सवालों का मैं डायरेक्ट जवाब नहीं दे प करते हैं धूस्तो मैं पहला सवाबरा रहा है। उरेंद्र महात्यों जी का सुरेंद्र महात्यों जी पूछते है क्या हूंड डालम ДСB i sleep use क्या है काई from human उससे पूछ रहे है तो सुरंद्र महतुजी पहले तो मैं जो सिमेट का टाइप टाइप से वो आपको सज़ेश्ट करूँगा कि अब पहले वो जालो तो मैंने टाइप सब्सक्राइप के उपर और कौन से टाइप का सिमेट कहां पर यूज होता है उसके उपर आलरीडी मैंन नॉर्मली तीन टाइप का सिमेंट है एक है OPC, PPC और PSC ठीक है तो डाल्मिया DSP का दो वेरियेंट है मार्केट में एक है PPC सिमेंट और दूसरा है PSC सिमेंट अब PPC और PSC का जो 28 डिस के बार मतलब ढालाई के बाद 28 दिनों के बार जो कॉंप्रिसिव श्रेंद्थ आता है अब देखिए 37 MPa है इसका कॉंप्रिसिव श्रेंट अपर 28 डिस ठीक है अब नॉर्मल पीपीसिव सिमेंट का है 33 MPa तो 4 MPa का डिफरेंस है और इसका जो प्राइस का जो डिफरेंस है नॉर्मल किसी भी PPC और PSC सिमेंट से वो प्राइस का डिफरेंस बहुत जादा है दोस् बात आती है मतलब कास्टिंग की बात आती है तो वहाँ पर आप OPC सिमेंट यूज़ कीजिए दोस्तों पीपीसी पीएस सिमेंट मत यूज़ कीजिए उसका टाइप मैंने वीडियो में मैंने अल्रेडी बता दिया है कि और से टाइप का सिमेंट कहा पर यूज़ करना चाह है इस कीवने वीडियो में मैं ज्यादा इला इलाइप लिने वह लोंगा क्योंकि जो जिसका डिस्क्रिप्शन मैंने अल्रेडी वीडियो पे पिछले वीडियो पर बताया हुआ है वो दुबारा रिपीट करके वीडियो लंबा खीचने का कोई मतलब नहीं गनता किके न द है कि त्रिपूरा में बंगलादेश का बहुत सारा उपेसी सिमेंट मिल रहा है ठीक है वो सही होगा कि नहीं कंस्ट्रक्शन के लिए वो पूछ रहे ठीक है साहिम हुसें जी मैं आपको सिर्फ बताओंगा आप खूदी सोच लेना खूदी अनालाइस करना कि सही होगा कि ग हुस्क्राइबा फिरिंद्र घौंडरा है और इंडिया अपके रहेगा आप खूदी सोच लेना वह रहाओ है सम अच्छा आप तीसरा सवाल लेता हौं पॉलच मुझा जिंदार जीक्त का वो भी बंगलाएम में पूछ रहा है दादा रूफ स्लेब की सिमेंट की सिमेंट यूज करो और मैं सुर्च रतर डाल में डिस्पी यूज करूंगा लेकिन आपका वीडियो देखने के पाग मैं टेंशन में पर गया ठीक है तो पॉलाश मोजम दर जी मैं आपको भी वही चीज बताऊंगा कि ज देख लेना ठीक है उसमें इलाबोरेट लिए मैंने बताया है कि कौनसे काम के लिए कौनसा सिमेंट यूज करना चाहिए ब्रिकॉर के लिए कौनसा रूप बीम कॉलाम फाउंडेशन के लिए कौनसा सिमेंट यूज करना चाहिए वह आप देख लेना अब बाकी डाल में ड सब्सक्राइब का आप यह समेंजन के साथ अब जरूर से कोई बी गुछ ना जो वाटरूफिंग का जैट मिशन है और जो एजएंट है खोएब उपघरूट प्रूरूद ज़रूरिएजन तुV कर लो लुद युऌ लोग चण यह से बसक्याओं का अंसर देते हो इसका इसका भी जवाब शायद में दे चुका हो अल्रेडी की नॉर्माल पीपेसी का 33 MP है और डीएसपी का 37 MP आता है ठीक है और जो वो जो एड़ाइज करते हैं कि वो है 50 प्लास MP श्रेंद आता है वो गलत है दोस्ते पाच पाल नॉर्माल सा सवाल है कुछ जो ब्रेंड है वो पीज के हिसाब से प्राइस बताते हैं और कुछ-कुछ जो ब्रेंड है वो केजी के हिसाब से बताते हैं जैसे कि जो भी प्राइमरी प्रोड्यूसर है इंडिया में प्राइमरी प्रोड्यूसर मतलब जो पूरी इंडिया में ज्यादा रोड प्र तूछ पूछ रहे हैं दूफ कहा लूबाबु बोल रहे हैं भाई और सी मिल रहा है तो अगर को बाउरा नहीं करता हूँ जोग से पड़ अगर आपको पीजी सिमेंट जो है ना वो मार्केट में अभी प्रोडक्शन बहुत सारे जगा पर कमी मिल रहा क्योंकि PPC सीमेंट का ज्यादा मर्केटिंग हो रहा है फिलाल के मार्केट में, तो PPC सीमेंट का मार्केटिंग होने के कारण से आपको PPC सीमेंट के ज्यादा मिलेंगे ठीक है और PPC का कोस्ट OPC से थोड़ा कम है, तो PPC, अगर और जो OPC का जो घालाई काम ओपीची से ही करवाना सही रहता है पीपीची से नहीं ठीक है तो आप देखिए ओपीची सिमें आपको नहीं मिल रहा है तो आप क्या करेंगे जो PPC cement है PPC cement का mixing है mixing में cement content थोरा ज्यादा डाल देंगे ठीक है PPC cement में around 65% cement linker use होता है calcium oxide है और OPC में 95% around use होता है ठीक है तो आप PPC का cement content थोरा increase कर देंगे तो 28 days के बाद जो strength आएगा तो वो लगभग OPC के equally हो जाएगा ठीक है तो आप PPC का cement content थोरा increase कर देना अगर आपको OPC नहीं मिलगा है ठीक है दोस्त अगला जो सवाल है वो बहुत सारे दोस्तों ने पूछा है ठीक है तो वो वो सवाल है कि 162 से ही divide क्यों होता है ठीक है आप जो रोट का जो केजी जो निकलते है ना पार मीटर के हिसाब से केजी निकलते है या फिर पूरे रोट का है जो साइज है उस हिस आप से जो उसेद केजी क्या है ठीक है उसकेयक उसका मतलब वैट क्या है रोट का कैसी निकलते है तो सका फर्मॉल अजिस्ट एक मिडर 4-1-60-2 जिसमें डिए डैमेटर ये रोट है सब्सक्राइब करेंगे तो पूरे रोट का एक रोट का वेट निकल जाता है ठीक है तो 162 से ही क्यों डिवाइड होता है अब देखे इसका कैलकुलेशन इस साइट में दिखा दूँगा ठीक है आप कैलकुलेशन देख लेना तो जैसे कि हमको एक फर्मुला पता है कि डी इस इकल टो मास भाई वुल्यूम अब मास को वेट भी बोल सकते है तो देंसी भी चीज़ का वेट निकलना है तो देंसिटी से वोल्यूम को मल्टिप्लाइ करेंगा वोल्यूम क्या होगा वोल्यूम मतलब रोट का वोल्यूम के हाथ है क्रोस्सेक्शनल एरिया इंट्रीस का लेंग तो प्रोस्सेक्शनल एरिया क्या होगा पाई डी स्क्वार भाई फोर इंट्रीस का जो लेंद है तो वो लेंद बोलेंगे तो 78.5 क्विंटल पर मीटर क्यों मतलब एक मीटर क्यूब आप उस मेट्रियल का जो वेट है वो है 7850 के जी दूस्ते तो आप इस दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे तो यहाँ पर आप देख लिजे मैं अल्रीडी और कल्कुलेट करके आपको सिंप्लिफाइ करके म अ कि मीटर में है तो एक मीटर का हम लेंद निकारने से मल्टिप्लाइ करना पड़ता है और दी स्वाइर कि woven 1000 लिए सब्सक्राइब करते हो तो मुझे बहुत सरा मोटिविशन मिलता है जितना सब्सक्राइब पर इंक्रेज हो रहा है उतना मुझे मोटिवेशन मिल रहा है कि मैं और कोई बहुत सरा वीडियो बनाओ और वीडियो बनाता रहो कभी भी ये काम मैं छोड़ो ना चाहिए कोई भी काम करो जिंदिगी में लाइफ अपने लाइफ में कोई भी काम करो लेकिन एक कस्ट्रक्श झाल